पर्मानेंट टिश्यू के बारे में हम लोग इस वीडियो में पढ़नेंगे स्टुडेंट्स अभी तक जो मेरा अन्वा है उससे यही लगता है कि पुछ सारे बच्चे नहीं समझ पाते हैं क्योंकि उनको सही धंसे नहीं बताया गया या वो नहीं पढ़े जहां तक वीडियो के त्रूप टिश्यू की बात है तो यह बनाया ही जाता है ताकि बच्चों को यह पसंद आए बच्चे देखे तभी तो सब्सक्राइबर पढ़ेगा है यह पर्मानेंट टिश्यू के बारे में पहला बदा मेरा वीडियो है सिंपल टिश्यू और मेरे स्क्राइबर टिश्यू के बारे में अब यह पर्मानेंट टिशू तो permanent tissue mainly two types के है, simple permanent tissue, अब simple permanent क्यों नाम दिया गया, क्योंकि all the cells are similar, इस permanent tissue में, simple permanent tissue में इतने एक लिए cells हैं, जो ये सारे tissue में present हैं, सब एक तरा लिए हैं, दूसरा है complex permanent tissue, complex permanent tissue वो tissue है, जो बहुत type के cell से मिलके बनाए, और तीसरा होता है special permanent tissue, तो इसके बारे में भी हम लोग discuss करेंगे, लेगिन पहरे लोग simple permanent tissue के बारे में पढ़ेंगे, तो simple permanent tissue, फिर आगे two types के, दो काम करते हैं, एक support और दूसरा protection, support के लिए जो tissues हैं, उनका तीन तरके हैं, वो तीन तरके हैं, और इनका तीन नाम भी है, पहला है paranchyma, दूसरा kolenchyma, और तीसरा is klerenchyma, पहला है paranchyma, जो ground tissue भी जिसको हम बोलते हैं, वो भी अब गोत अरगा है, तो कि कुछ paranchyma में chlorophyll present है, तो उनका नाम हो गया, klerenchyma, chloroplast having paranchyma is called klerenchyma, दूसरा है aranchyma, air से बना, तो air cavities जिस paranchyma में present हो, उसको बनेंगे aranchyma, इस तरह हम लोग पहले, सबसे पहले हम लोग तो paranchyma यानि supporting tissue के बारे में पढ़ेंगे, तो paranchyma cells, जो है, paranchyma tissue के जो cells हैं, वो किस तरह करते हैं, इनका जो cell है, वो living है, और isodiametric, isodiametric, मतलब सब का diameter same होगा, loosely packed होते हैं, paranchyma हैं, तो loosely packed होगा, large central vacuoles होगा, और cytoplasm जो होगा, cell में वो peripheral, मतलब किनारे पर ही present होगा, nucleus prominent होगा, thin cell wall होगा, ये कहां present होगे, cell के, तो soft parts of the plant, जहां भी soft part है, मुलायम part है plant का, वहाँ पे ये present होगा, इनका काम है, storage, दूसरा है, storage मतलब, plants में food का storage होगा, mainly तो वही होगा, या फिर best, substance का भी storage हो सकता है, लेकिन वे substance storage के लिए vacuole है, cell में तो वहाँ पे होगा है, storage का मतलब ही होगा, कि these are either water storing, और filled with air, और तीसरा होगा food storage, तो food storage is the main function of parenchyma, chloralchyma जो होता है, वो chlorophyll वाले, chloroplast तो ऐसे parenchyma होगा, chloralchyma बोलते हैं, दूसरा है air timer, most of the aquatic plants, we all have seen these are floating, वो तेरते हैं, how they float, plant हैं, तो float कर रहे हैं, it means light weight, light weight का मतलब ही है, air filled cavities है, तो ऐसे parenchyma, जिसमें air present है, ताकि plant को light बना दे, उनको हम लोग, एरेल काइमा बोलते हैं, अब second है, कॉलेल काइमा, कॉलेल काइमा भी, आइसो डायमेट्रिक living cells से मिलके बना हैं, intercellular spaces इसमें बहुत कम हैं, यानि compact, यह क्या करते हैं, यह feeling करते हैं, यह इस तरह का tissue है, जो plant में feeling का काम करते हैं, Each cell causes a large central vacuum, अब क्योंकि यह एकदब combined हैं, compact हैं, cells का newly formed नहीं हैं, तो क्या होगा, इन में vacuum बन गया, और periphery में हैं ही nucleus भी present है, लेकिए, corners, cells के corners पे thickening हो जाता है, किसका ठीक नहीं, lignin का, cells, जो यह cells हैं, वो कहां present होंगे, यह present होंगे, epidermis के नीचे, petiols में हो सकता है, stems में हो सकता है, या herbaceous, dicot plant में, मतलब ऐसे dicot plants, जो herbs हैं, उनके stem में हो सकता है, उनके epidermis में present हो सकता है, और इनका function क्या है, mechanical strength, जैसे कि हम बता है, feeling का काम कर रहा है, तो क्या करेगा, strength देगा, दूसरा काम करेगा, कि prevent clearing of leaves, पत्ता असानी से, पानी गीरा और पत्ता तुप फट गया, अशा नहीं होता है, मतलब उनके strength है, उनको support कर रहा है, ताकि leaves तुरब फटे नहीं, असानी से, और storage भी इनका काम है, storage of food, photosynthesis इन में होता है, बहुत सारे kolenchyma, tissues में photosynthesis होता है, इसलिए ये इनका और type नहीं है, third है scleranchyma, scleranchyma का जो cells है, वो thick world है, अभी तक तो thin world था, दोनों में parent काइमा और colon काइमा में, इसका है cells thick world, मतलब इनके walls में thickening हो गया है, colon काइमा में corners से, cell के corners से पाई, इनके कोई भी thickening नहीं है, अब इसमें क्या है, इसमें thickening इनके cell wall नहीं हो गया, और बहुत कम protoplan हों होगा, या नहीं भी हो सकता है, जो भी cell है, जब protoplan नहीं हैं तो क्या होगा, dead cells होगा, तो all cells are dead in maturity, जैसे जैसे cell mature होगा, वैसे वैसे dead हो जाएगा, और ये cells जो हैं, वो फिर आगे जाके, हम इनको दो type में बाढ़ते हैं, पहला fibers, fibers क्या होगा, fibers you all have seen fibers, fibers मतलब ratio, तो ratio में मतलब ये elongated होंगे, और one से लेके 90 cm तक इनका length हो सकता है, narrow होंगे, spindle shaped होंगे, spindle means pointed at the ends, फिर होगा, इनमे ये mechanical strength देते हैं, तो वी all know that, there are many fibers, most of the fibers that we obtain from plants, we get from the stems, so these are present in stems, and these also provide mechanical strength, और दूसरा हो जाएगा, पहला होगा fibers, दूसरा होगा, sclerids, sclerids हैं highly thickened, fibers से, fibers तो thin हैं, elongated हैं, fiber की तरह हैं, लेकिन ये जो है sclerids, ये highly thickened cells हैं, dead, इनमें narrow cavities होता हैं, और single और group में ये present रहते हैं, इनका काम है stiffness, कडापत देना, मतलब उसको जिस condition में हैं, उसी में खड़ा रहा हैं, तो इस तरह से, तीन टाइप के, जो हमारे simple, पर्मानें टिशू जो हैं हमलों के बारे में पड़ दे, दूसरा है protective tissues, ये protective tissues जो हैं, वो दो तरफ के, पहला है epidermis, epidermis का मतलब क्या है, ap का मतलब होता है upon, और derma का मतलब इसकी, तो plants में, there is a, there are many types of plants, because they have different habitat, many of the plants live in water, means they are aquatic, hydrophytes, कुछ जेरोफाइट्स हैं, कुछ पीजोफाइट्स हैं, अब इंसान और जांवर तो है नहीं, कि अपना नहीं जगर पे नहीं रहना चाहते हैं, तो चेंज करने हैं, they are stationary, मतलब fixed to the point, तो अब उनको वही रहना है, इसलिए इनके body में epidermis, और cork नाम का दो protective tissues हैं, तो epidermis जो हुआ, वो simple permanent tissue का ही है, इसका function हुआ protection, protection किस से, तो protection होगा, water अगर बहुत ज़्यादा एंटर कर गया, plants में, तो क्या होता है, अब उसको protect करना है अपने आपको, तो वो transpiration की थूप, guard cells, फिर cuticles, पानी में रहने वाले जो plants, यह पे high-al, zero-fights हैं, उनके leaves में, उनके stem पे, पानी जो है, अंदर से बाहर नहीं आई, इसलिए ए ठीन वैक्सी लेगा होता है, इसको अब बोलते हैं cuticle, तो stomata, cuticle, और तीसरा है आपका, हाँ, यही दो ही तरह का होता है, cuticle, अब गार्ट है, तो stomata का ही पार्ट है, इसलिए stomata हो गया, तो दूसरा हो गया आपका cuticle, इस तरह का जो भी structure present है, वो epidermis पे, वो उनके protection के लिए है, मतलब plant parts के protection के लिए, लेकिन यह भी क्या है, यह भी हमारा permanent tissue का, simple permanent का type है, प्रोट्स यह सब्सक्राइब की हो गया, और protective method, दूसरा है cut, cut का क्या थाम है, cut कहा होता है, cut का मतलब होता है, old dicot stems और roots में यह present होते हैं, क्यूंकि cork cambium वहीं पे होता है, तो इनका characteristics है कि इनमें suverine पाया जाता है, cork cells dead होते हैं, closely packed होते हैं, और कोई जब closely packed हैं, तो intercellular space नहीं होगा, suverine जो है, वो cork cells को impervious to water and air बनाता है, ना तो air वो water उसमें enter कर सकता है, ना बहार जा सकता है, functions है, protection, protection मतलब यह protect करता है, infections है, plants को, mechanical injuries है, और disection, desication से, दूसरा है lentices, जो होते हैं, lentices, cork में पाये जाते हैं, तो lentices, outer surface of cork पे होते हैं, aeration के लिए, जो inner surface है, उसको air, मतलब breathing के लिए, exchange of gases, provide करने के लिए, यह small holes होते हैं, lentices का नाम आप लोग पहले भी सुने हुएं, trees के trunk में, जो बड़ा-बड़ा holes होता है, उसको बोलते हैं lentices, fruits में, light apple, small dots, तो यह भी है lentices, तीसरा है, commercial use, जो हम लोग सुबेरिक के कारण ही, cork का, cambium, cork जो है, उसका हम लोग use करते हैं, ढ़कन के रूप में बहुत सारे liquids जिस bottle में रखते हैं, उसमें cork लगाते हैं, तो यह इनका use or function हो गया, So, I hope you all have understand about the permanent tissues in simple permanent tissue because classification of plant tissue is very big topic and we cannot include all the topics in one video. So, I will again make another video for complex permanent tissues and special permanent tissues. Please subscribe my channel, like and comment, surely means जरूर आपको comment करिये, ताकि हमको पता चले की video सही direction में जागा.